यदि आप भी जाएंगे 20 जनवरी 2024 को पेपर देने ना, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि परीक्षा में यही पेपर देखने को मिलेगा। 20 जनवरी 2024 को यही पेपर आने वाला है, इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा, फुल सोल्यूशन कराने वाला हूँ, इसी टाइप के पेपर पूछे जाएंगे। देख सकते हैं सबसे पहले इस टाइप का पेपर मिलेगा। पेपर में सबसे पहले पेपर मिलेगा तो यहाँ पर अपना रोल नंबर लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पर परीक्षार्थी का नाम, यहाँ पर परीक्षार्थी का हस्ताक्षर, समय दो घंटा का मिलेगा और अधिकतम अंक सौ अंक के रहेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर ओएमआर शीट भी है हमारे पास। ओएमआर शीट कैसे फिल करना है ऑलरेडी चैनल पर वीडियो आ चुका है, उसको जाकर वॉच जरूर करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आएंगे नीचे, यहाँ पर देखिए चालीस प्रश्न मानसिक योग्यता करेंगे और बीस प्रश्न अंक गणित करेंगे, यानी कि भाषा परीक्षा के बीस प्रश्न, टोटल अस्सी प्रश्न रहेंगे, सौ नंबर का रहेगा, ठीक है। इसको निर्देश को पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो मैं बताऊंगा वैसे ही आप लोगों को करना है, ठीक है। चलिए एक एक स्टेप हम लोग पेपर को समझते हैं, ठीक है। सबसे पहले आप लोग पेपर को जैसे ही पलटेंगे, भाग वन मिलेगा, खंड वन में मानसिक योग्यता पूछता है, भाग वन यानी कि दस भाग पूछे जाएंगे। एक भाग में चार प्रश्न, चार प्रश्न, तो आपके दस भाग में चालीस प्रश्न रहेंगे मानसिक योग्यता के, ठीक है। तो भाग वन को करना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए इस पेपर को हम थोड़ा सा सीधा कर लेते हैं। देखिए भाग वन में जैसे ही पहुंचेंगे, भाग वन में कहता है ना कि सबसे, जब इस निर्देश को पढ़ेंगे तो यही बताएगा कि इसमें सबसे अलग आकृति बता दीजिए। तो इसमें सबसे अलग आकृति कौन सा है, इसमें सबसे अलग आकृति देखेंगे तो ये बाहर है, ये भी बिंदु बाहर है, बट देखिए ये अंदर है, ये बाहर है, ये अंदर है, ये बाहर है, ये अंदर है, ये बाहर है, बट ये दोनों बाहर है, इसलिए राइट आंसर ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखिए, इसमें सारे अलग अलग से, मतलब ऐसे नहीं है, पैक नहीं है। जैसे मैं आपको कागज पे बताऊं, जैसे मैं आपको बताऊं कागज पे, ठीक है, यहाँ पर समझिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये सारा क्या है, ऐसे हैं, तो इसमें कोई ऐसे नाचा हुआ है, कोई ऐसे नाचा हुआ है, मतलब कैसे भी नाचा हुआ है, लेकिन पैक नहीं है, ऐसे बंद जैसे नहीं है, बंद जैसे नहीं है। लेकिन ये देखिए बंद जैसे है, तो बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तीसरे क्वेश्चन की ओर आएंगे तो तीसरा क्वेश्चन में सबसे अलग बताना है। तो तीसरे क्वेश्चन में देखेंगे कि ये देखिए सबसे पहली बात कि इसके अंदर ये है, इसके अंदर ये है, इसके अंदर ये है, बट ये बाहर दे दिया है, तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। वैसे इसको करना है, देखिए ये इस साइड में है दो, ठीक है, तो इसके साइड में देखिए इसके अंदर है एक, एक इस खाने में है, एक इस खाने में, यानी कि इस एक त्रिभुज में है बिंदु, एक इस त्रिभुज में है, एक यहाँ पर देखिए दोनों इसी त्रिभुज में है, दोनों इसी त्रिभुज में है, दोनों इसी त्रिभुज में है, इसमें अलग अलग त्रिभुज में एक एक है, तो राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट भाग में जैसे ही पहुंचेंगे भाग टू में, तो भाग टू में आप लोग से पूछेगा ना कि मैं जैसा हूं वैसा हमें दिखा दीजिए, यानी कि ये जब निर्देश पढ़ेंगे तो इसके जैसे आकृति इसमें से बताना है, ये क्वेश्चन है, इसके चार आंसर दिए गए हैं, इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा यही बताना है। तो इसका इसके जैसे फिगर कौन सा है तो बी नंबर, इसके जैसे फिगर कौन सा है तो सी नंबर, इसके इसके जैसे फिगर कौन सा है तो ए नंबर, ए नंबर है कि बी नंबर है, बी नंबर होगा, ठीक है। इसके जैसे फिगर बी नंबर, इसके जैसे फिगर आप लोग का सी नंबर, ठीक है। भाग थ्री में हम लोग जैसे ही पहुंचेंगे भाग थ्री में जल्द जल्द में ही हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए ये आप लोगों का हिस्सा, ये खाली स्थान क्वेश्चन मार्क डाला गया है, यहाँ का हिस्सा बताना है, ठीक है। तो हम लोग कैसे बताएंगे सबसे पहली बात समझिएगा, ठीक है। ये देखिए ये आकृति और ये आकृति एक जैसे हैं, मतलब इसमें ऐसे नहीं है, चिन्ह नहीं है, और इसमें जब चिन्ह है तो इसमें भी चिन्ह आएगा। तो चिन्ह का मतलब यदि इसको आप यदि उठाकर बैठा देते हैं किसको, इसको उठाकर बैठाएंगे ना, हाँ इसको उठाकर बैठाएंगे, सॉरी इसको नहीं, इसको उठाकर बैठाएंगे तो राइट आंसर हो जाएगा। बी नंबर को उठाकर बैठाएंगे तो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके जैसे मैच कराना है, इसके जैसे, इसके जैसे उठाकर रखेंगे मैच कर डालेगा, ठीक है। इसके जैसे यहाँ पर रखना है तो इस, किसको रखेंगे, किसको रखेंगे भाई साहब, तो आप रखेंगे किसको, बी नंबर को रखेंगे तो ये आप लोग का मैच कर डालेगा, ठीक है, बी नंबर, ठीक है। इसी टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। भाग फोर में आएंगे, जैसे ही भाग फोर में आप लोग से क्वेश्चन करेगा कि इसके बाद ऐसे हुआ है, जैसे एक के बाद दो आता है, दो के बाद तीन आता है, तो तीन के बाद क्या आएगा, चार आएगा। मतलब एक तीर सीधा की तरफ है, फिर उल्टा है, फिर सीधा है, तो फिर इस बार क्या होगा, इससे नीचे की तरफ आएगा, ठीक है। तो नीचे की तरफ आएगा, इसलिए आप लोग का कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, सी नंबर राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि ये आप लोग का ऐसे नाच रहा है, ऐसे फिर ऐसे तो फिर ऐसे हुआ है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट करेंगे। वैसे ही ये बताए, ये बताना है ए ई आई, फिर क्या होगा, ये क्या है, वावेल्स हैं, तो वावेल्स इसमें कौन सा है, ओ भी है, यू भी है, तो कौन सा राइट आंसर होगा, ओ नंबर, क्योंकि ओ पहले आता है तो ओ को पहले ही रख लेंगे, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों को पहचानना है भाग फोर में। भाग फाइव में जैसे ही आएंगे, भाग फाइव में आप लोगों से प्रश्न करेगा कि इसमें इसमें कोई संबंध दिया है, तो फिर इसके बाद इसमें क्या संबंध होगा। तो देखिए ये पहले ऐसे उल्टा टाइप से है, फिर सीधा टाइप से करके जोड़ दिया गया है, ठीक है। इसको मैं फिगर के माध्यम से समझाऊं तो फिगर के माध्यम से काफी ईजी हो जाता है। देखिए सबसे पहली बात कि ए ऐसे है, ठीक है, ए ऐसे है, इसको उलाटा गया है तो कैसे हो गया, ये वाला माथा नीचे ला दिया गया है, ठीक है, नीचे, फिर ये वाला माथा इसके साइड में, ठीक है। वैसे इसमें है तो इसको जब ऐसे है ना, ऐसे है तो इसको उलाटेंगे भी तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है, यही आएगा, तो इसीलिए ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी टाइप से ये है, ये पहले ऐसे है, फिर इसको सीधा किया गया है और कलर कर दिया गया है, तो ये ऐसे है, फिर इसको सीधा किया जाएगा, कलर कर दिया जाएगा, तो ये सीधा करके कलर कर दिया गया है, बी नंबर राइट आंसर, ठीक है। इसमें देखिए, इसमें आप लोग बता पाएंगे, बहुत ईजी। ये देखिए, ये पहले गोल था, फिर इसके आधा आधा तोड़कर और ऐसे कर दिया गया, इसको भी तोड़कर ऐसे कर दिया जाएगा, तो आप लोग का कौन सा हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन ये तो आप लोग कर लेंगे, काफी इजी है। भाग सिक्स में हम लोग पहुंचते हैं। भाग सिक्स में कहता है ना कि ये कैसे, ये एक आप लोग का फिगर दिया हुआ है, ठीक है, ये आप लोग का फिगर दिया हुआ है, ये संपूर्ण फिगर है, यानी कि पूरा का पूरा फिगर है, यानी कि ये मतलब समझिए कि एक तरफ से टूटा हुआ नहीं है। अगर मैं इस फिगर को ऐसे बनाऊं, ऐसे बनाऊं, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, ऐसे बनाऊं तो देखिए यहाँ का हिस्सा खो गया ना, यहाँ का हिस्सा, यहाँ का हिस्सा खो गया है, ठीक है। तो ये वाला आप लोगों का जो हिस्सा है ना नीचे वाला, तो यही वाला आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो ये देखिए ये टूटा हुआ है, तो इसको जब ऐसे पेंसिल से मिलाएंगे ना, पेंसिल से, तो राइट आंसर कौन सा बैठेगा, यहाँ से उठाकर यदि रखेंगे तो आप लोगों को कंफर्म होगा, बी नंबर को रख देंगे तो ये बैठ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए इस क्वेश्चन में आएंगे तो इस क्वेश्चन को रखने के लिए कौन सा फिगर उठाकर रखेंगे, तो आप लोगों को रखना होगा सी नंबर को रखेंगे तो राइट आंसर मैच कर डालेगा, ठीक है। वैसे ही करना है इसको, तो इसमें कौन सा रखेंगे, इसमें आप लोग ए नंबर रख देते हैं तो मैच कर डालेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें यदि आप लोग रख देंगे कौन सा, कौन सा रख देंगे, बी नंबर रख देंगे तो मैच कर डालेगा, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों को भाग सिक्स में पूछता है, भाग सेवन में जैसे ही पहुंचेंगे ये दर्पण वाला क्वेश्चन पूछेगा। तो दर्पण वाला क्वेश्चन में काफी इस तरीके से मैं ट्रिक के साथ बताने वाला हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये सबसे पहली बात कि मैं आप लोगों को समझाऊं कि ये देखिए कोई दर्पण लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है बच्चों, कोई दर्पण लगा हुआ है। मैं अच्छे तरीके से बताने का प्रयास करूंगा। इसका मतलब होता है ना, इसका मतलब, इसका मतलब होता है दर्पण। दर्पण का मतलब क्या होता है, दर्पण का मतलब शीशा होता है, जिसमें आप अपना, अपना चेहरा देखते हैं, शीशा बोल सकते हैं एक तरफ से, ठीक है। तो ये आप लोग का क्या है, शीशा है, समझिएगा बात को, ठीक है। ये आप लोग का क्या है, शीशा है, ये आप लोग का शीशा है। एक्स वाई क्या है, एक्स है, ये वाई है, तो ये आप लोग का शीशा है। यदि इसमें आप अपना चेहरा देखेंगे तो आपको शायद सीधा दिखेगा चेहरा आपका, लेकिन वही कोई लेटर लेकर जाएंगे, ए लेकर जाएंगे, बी लेकर जाएंगे, सी लेकर जाएंगे, तो ये उल्टा दिखेगा। बी वाला अक्षर कैसे दिखेगा, बी वाला ऐसे दिखेगा, समझ रहे हैं ना, उल्टा दिखेगा। तो वैसे ही ये क्वेश्चन पूछ रहा है बी डबल ओ के बुक की, इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा। यदि शीशा को शीशा में लेकर जाएंगे इसको तो ये कैसे दिखेगा, यही हम लोग को बताना है। तो सबसे पहले हम इसका मैं एक ट्रिक बताने वाला हूँ। ये दर्पण बन गया आप लोगों का, ठीक है, ये दर्पण बन गया। तो ये जो लिखा है ना वही यहाँ पर लिख दीजिए, ये वही यहाँ पर लिख दीजिए बी डबल ओ के, ठीक है। देखिए एग्जाम में जाइएगा, यदि नहीं समझ में आएगा ना तो आप ये ट्राई कीजिएगा। बी हो गया, उसके बाद से डबल ओ हो गया, ठीक है, ये डबल ओ मैंने बना दिया, के बना दिया, ठीक है, के बना दिया। तो ये आप लोगों का क्या है, दर्पण में ये, ये मैंने बुक को लिख दिया, अब इसको उगा दिया। अब इसको क्या करना है, दर्पण इस साइड में लगाया ना तो ऐसे पलटना है, कागज को ऐसे पलटना है। जब इसको पलटेंगे ना तो राइट आंसर आप लोगों का कंफर्म हो जाएगा। देखिए ये मैंने पलट दिया, ठीक है, पलटा जैसे ही वैसे ही आप लोगों का फिगर बना हुआ है, ये फिगर बना हुआ है डबल ओ, ये के है, के हो गया। किस ऑप्शन में है तो आप लोग का राइट आंसर आप लोग का कौन सा हो जाएगा, बी डबल ओ के, ये डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, देख सकते हैं। तो इस टाइप से पकड़ेंगे। देखिए इसमें के क्या किया है, इधर मुंह कर दिया है, के का सीधा सीधा कर दिया है, राइट आंसर नहीं होगा, गलत। इसी में आप लोग का ये मैच करेगा ये वाला, ठीक है। नहीं समझ में आएगा तो फिगर को उगा लेंगे और उसको पलट देंगे, ठीक है। दर्पण यदि इस साइड में लगाया तो ऐसे पलटेंगे, दर्पण नीचे लगाया तो इस साइड में पलटेंगे ऐसे, ठीक है। और दर्पण इस साइड में लगाया तो कैसे पलटेंगे, ऐसे पलटेंगे, ऐसे, ठीक है। मतलब दर्पण को देखना है कहाँ लगा है कहाँ नहीं लगा है, ठीक है। तो इससे आप लोग को ये सारा कन्फर्म हो गया, ठीक है। ये सारा क्वेश्चन इसी तरीके से कर लेंगे, शायद इसका आंसर आप लोग कमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में जैसे ही पहुंचेंगे, इसको भी मैं ट्रिक के साथ बताने वाला हूँ। इसको करना क्या है, इसको देखिए जितना ही अभ्यास करेंगे उतना ही आप लोगों के लिए फायदा करेगा। आप जैसे exam में जाएंगे तो आप लोगों को क्या होगा, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आश्चर्यचकित हो जाएंगे। इसमें करना क्या होता है, कैंची से कागज को काटना, फिर मोड़ना, फिर ऐसे ऐसे करना होता है। सबसे पहले मैं एक छोटा सा कागज ले लेता हूँ, ठीक है। ये रहा एक, मैं छोटा सा कागज ले लेता हूँ, ये एक छोटा सा कागज ये रहा, हाँ ये मैंने ले लिया, देखिए ये रहा, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो कह रहा है ना, तो इस कागज को मोड़ना है, फिर काटना है, फिर ओपन करना है, तो कौन सा आंसर होगा यही बताना है, ठीक है। तो मैं सबसे जो सिंपल है उसको मैं काट कर बताऊंगा। ये देखिए तीस नंबर क्वेश्चन को मैं बताता हूँ। सबसे पहले इस तरह तीर किया, इस तरह तीर का मतलब इसको ऐसे फोल्ड कीजिए, ठीक है, उधर से इधर कीजिए फोल्ड, ठीक है, तीर वाला इसको मैं बता रहा हूँ, ठीक है।
इसको मैं बता रहा हूँ, इसको ऐसे फोल्ड किया है, सबसे पहले एक सादा कागज लिया है ऐसे, फिर एक और है ऐसे फोल्ड कीजिए। तो ये देखिए इसके जैसे ही मैं फोल्ड कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। ये देखिए ये क्वेश्चन रहा, इसके जैसे मैं इसको फोल्ड कर रहा हूँ, इधर से इधर फोल्ड कर दिया। और अब कह रहा है इधर से इधर फोल्ड कीजिए, इधर से इधर, तीर इधर का मतलब इधर से इधर फोल्ड करना है, ठीक है। तो ये मैं इधर फोल्ड कर देता हूँ, देख सकते हैं बिल्कुल आपके सामने ही कर रहा हूँ, ठीक है। और अब कह रहा है भाई साहब आप क्या कीजिए, मैं समझाने का आप लोगों को प्रयास करूंगा, ठीक है। हाथ पे रखूंगा तो काफी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। अब कह रहा है यहाँ से कट कर दीजिए, यहाँ से ऐसे कट कर दीजिए। क्वेश्चन में देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन में देखिए ये कह रहा है इधर कट कर दीजिए, तो चलिए मैं इसको कट कर देता हूँ। तो कैंची के माध्यम से हम लोग कट करेंगे, ठीक है। अब आप exam में जाएंगे तो कैंची तो लेकर जाना नहीं है, तो आप लोग क्या करेंगे, घर पे इतना प्रैक्टिस कर लेना है कि क्वेश्चन को देखते ही आप लोग आंसर बता देंगे। ऐसे ऐसे बच्चे हैं जो काफी ज्यादा प्रैक्टिस किए हुए हैं, ठीक है। तो ये देखिए मैंने इसको कट कर दिया, इसके जैसे फिगर ये दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, ठीक है। अब इसको ओपन करेंगे, इसको ओपन जैसे ही करेंगे, यहाँ पर देखिए सबसे पहली बात कि इसको मैं ओपन कर दिया, ठीक है। ये देखिए मैंने ओपन कर दिया कि नहीं, ये ऐसे ओपन होगा, ठीक है। ये मैंने कागज को उल्टा सीधा मत कीजिएगा, ओपन करते टाइम आप लोग ध्यान रखेंगे, ऐसे फोल्ड था ना ऐसे, तो ऐसे ओपन करना है, ऐसे ही ओपन करना है, जैसे फोल्ड था वैसे ही ओपन करना है। तो इसके जैसे देखिए कौन सा राइट आंसर हो रहा है, इसके जैसे आप लोग का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, आप लोग का ए होगा कि बी होगा, आप लोग कमेंट करेंगे, आप लोग का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। ये थोड़ा चौड़ा आएगा, देख सकते हैं ये चौड़ा पट्टी आएगा, तो बी नंबर राइट आंसर, ठीक है। यहाँ पर देखिए बी नंबर राइट आंसर, इसके जैसे मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कर रहा है, ठीक है। ये ऐसे ही कर लेंगे भाग एट को, ठीक है। भाग नाइन में हम लोग पहुंचते हैं, भाग नाइन काफी इजी होता है, भाग नाइन को करना कोई मुश्किल नहीं होता है। देखिए भाग नाइन ये कहता है ना कि ये कोई चार टुकड़ा दिया गया है, इस टुकड़ा से कौन सा फिगर बनना है यही हमको बता दीजिए, ठीक है। ये चार टुकड़ा, जैसे ईट ईट से घर बनता है कि नहीं बनता है, ईट ईट से घर बनता है, वैसे ही चार टुकड़ा है, चार टुकड़ा का जोड़कर कौन सा घर बनेगा, ठीक है। बट यही टुकड़ा है, इससे बाहर कोई टुकड़ा नहीं लाना है, ये टुकड़ा इसमें दिखना चाहिए, जो भी घर बने इसमें टुकड़ा ये दिखना चाहिए। तो ये देखिए ये छोटा सा टुकड़ा कहाँ पे है, ये छोटा सा टुकड़ा आप लोग का यहाँ पे है, ठीक है। ये देखिए इस साइड में, और ये छोटा सा टुकड़ा ऊपर के साइड में यहाँ पर देखिए छोटा सा, और ये वाला टुकड़ा यहाँ पर है, ये वाला, और ये वाला टुकड़ा यहाँ पर है, यहाँ पर, ठीक है। तो राइट आंसर बी नंबर, ठीक है। वैसे इसको समझेंगे तो काफी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। ये टुकड़ा यहाँ पे है, ये टुकड़ा इस साइड में है, ये टुकड़ा यहाँ पे है, तो बी नंबर राइट आंसर, ठीक है। अब ये नहीं कि ये ट्रिक कर दिए या ये ट्रिक कर दिए या ये ट्रिक कर दिए, ऐसा नहीं, ये टुकड़ा देखना है किसमें है, सेम सेम टुकड़ा यदि इसमें मिल जाता है तो राइट आंसर सी नंबर, ठीक है। वैसे देखिए इसको हम लोग करते हैं तो देखिए सबसे पहली बात कि हम लोग ढूंढेंगे, देखिए ये टुकड़ा इस साइड में है, ये टुकड़ा इस साइड में है, और ये छोटा सा टुकड़ा इस साइड में है, और ये बीच वाला टुकड़ा इस साइड में है, बीच में, ठीक है, बीच में है। तो राइट आंसर आप लोग का डी नंबर हो जाएगा क्या, आप लोग बताइए, कमेंट कीजिए, हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? यहाँ पर देखिए छोटा सा कॉर्नर में ये दिखा दिया है, राइट आंसर आप लोग का ए नंबर होने वाला है। ये छोटा सा टुकड़ा यहाँ पे है, ये बड़ा वाला दो वाला टुकड़ा हुचकी आ गया भाई साहब, थोड़ा गला खराब हो गया है ना, तबीयत डाउन है मेरा, ठीक है। तो ये देखिए, ये question right answer A number हो जाएगा। इस टुकड़े को जब खोजेंगे तो ये टुकड़ा किस में मिलेगा भाई साहब, ये टुकड़ा आप लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट यानी कि भाग टेन में हम लोग जैसे ही पहुंचेंगे, भाग टेन आप लोग को स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, भाग टेन में पहुंचेंगे तो सैंतीस नंबर क्वेश्चन का आता है भाग टेन में। इस निर्देश को पढ़ेंगे ना, तो इस निर्देश को पढ़ेंगे तो इससे यही कन्फर्म होगा कि भाई साहब ये बोल रहा है कि ये किस में छुपा हुआ है। ये समझिए एक प्रकार से चोर है। मैं हर एक वीडियो में यही एग्जाम्पल देता हूँ कि ये चोर है, ये चोर किसी न किसी घर में जाकर छुपेगा, तो किस घर में छुपा हुआ है यही हमको आंसर बता दीजिए। तो ये वाला फिगर देखिए किसमें छिपा हुआ है, तो ये वाला फिगर आप लोग का जो छुपा हुआ है वो छुपा हुआ है किसमें, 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 ये भाई साहब छिपा हुआ है आप लोगों का, इसमें छिपा हुआ है क्या, एक मिनट, ये आप लोग का छिपा हुआ है, ऐसे किया है फिर ऐसे फिर ऐसे, तो हम लोगों का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, हम्म, ऐसे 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 नहीं है, ये नहीं है, ये होगा क्या, आप लोग देखिए एकदम आराम से देखेंगे, हड़बड़ी कोई नहीं है, ठीक है, हड़बड़ी कोई नहीं है। यदि आप छोटा सा भी गलती करके चले आएंगे तो exam, exam में जाकर ऐसे ही फेल हो जाएंगे। ये तो आकृति नहीं होगा, ठीक है, जो नहीं होगा उसको काट दीजिए। फिर ये भी नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, आ, ये एक डंडा ऐसे गया है, फिर ऐसे ए हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। क्यों हो जाएगा देखिए ध्यान से पकड़िएगा, ऐसे गया है फिर ऐसे गया है फिर ऐसे गया है, तो ये फिगर मिल नहीं रहा है, मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है, तो राइट आंसर आप लोग का यही हो जाएगा। इस वाले को देखेंगे तो ये वाला फिगर किसमें छिपा हुआ है, बी नंबर में छिपा हुआ है, देख सकते हैं बीच में यहाँ पे, ठीक है। ये वाला फिगर किसमें छिपा हुआ है, तो ये वाला फिगर आप लोग का जो छिपा हुआ है वो इसमें छिपा हुआ है क्या, हाँ इसी में छिपा हुआ है, तो बी नंबर राइट आंसर, ठीक है। अब ये वाला फिगर आप लोग देखकर बताएंगे ये वाला फिगर किसमें छिपा हुआ है, बहुत ईजी है, ये वाला फिगर आप लोगों का छिपा है, बल्ले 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 बल्ले, ये वाला फिगर किसमें छिपा हुआ है, ये वाला फिगर इसमें छिपा हुआ है, राइट आंसर बी नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में जैसे ही पहुंचेंगे, भाग आ, भाग बोल रहे हैं सॉरी, अंक गणित परीक्षा में आप लोग पहुंच गए, यानी मैथ का क्वेश्चन आप सोल्यूशन करेंगे तो मैथ का क्वेश्चन हम लोग काफी इजी तरीके से समझेंगे। ये देखिए काफी इजी तरीके से मैं बताने वाला हूँ। ये क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सी संख्या न्यूनतम है, इसमें सबसे छोटा बताना है, तो सबसे छोटा आप लोग नहीं बता पाएंगे। ये देखिए अस्सी हजार अस्सी लिखा है, अस्सी हजार अट्ठासी लिखा है, अस्सी हजार आठ सौ अट्ठासी लिखा है, अस्सी हजार आठ सौ आठ लिखा है, यानी कि अस्सी हजार अस्सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये कह रहा है कि पाँच दो एक चार तीन से बनने वाली सबसे छोटी सम संख्या क्या होगी, सबसे छोटी बनाना है, किससे, पाँच से बनाना है। थोड़ा सा मैं जूम कर दूं क्या, चलिए मैं जूम कर देता हूं, ठीक है, ये इतना ही जूम कर दूं, हाँ चलिए जूम कर दिया मैंने। अब देखिए इस क्वेश्चन को समझिएगा, ये क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच कामा दो कामा एक कामा चार कामा तीन से क्या बना दीजिए, सम संख्या बना दीजिए, वो भी छोटी होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि सम संख्या कहते किसे हैं, सम संख्या कहते किसे हैं, ये बात आप लोग कंफर्म हो गया तो आप लोग कर लेंगे। तो ऐसी संख्या जिसमें दो से पूरा पूरा भाग लग जाती है उसे हम लोग सम संख्या बोलेंगे। ये आप लोग परिभाषा नोट कर सकते हैं या याद कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के रूप में हो जाएगा दो चार आठ, यानी कि दो दो जोड़ते जाइए दस हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ऐसे करते करते कहाँ तक जाएगा, अनंत तक जाएगा। ये अनंत का चिन्ह है, इन्फिनाइट का चिन्ह है, ठीक है, यानी अनंत जिसका अंत ही नहीं होगा।
दो, चार, आठ, दस, बारह, चौदह, पंद्रह, सोलह पंद्रह बोल रहे हैं भाई साहब, चौदह के बाद सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, ऐसे करते करते जाएंगे, कभी खत्म ही नहीं होगा। उसके बाद समझते हैं विषम संख्या। विषम संख्या किसे बोलेंगे? विषम संख्या हम लोग उसे बोलेंगे जो एक, जो दो, दो, दो से विभाजित ना हो, इसका सेम विपरीत होता है। जिसमें दो से भाग लगेगा वो सम संख्या, जिसमें दो से भाग नहीं लगेगा वो आप लोग का विषम संख्या। एक, तीन, पाँच, सात, ऐसे करते करते अनंत तक जाएगा। तो अब देखिए इससे हम लोग छोटी संख्या बनाते हैं, सम संख्या बनाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो छोटा है वो लिख लीजिए, एक है तो एक मैंने लिख लिया, फिर दो है तो दो लिख लिया, फिर तीन है तो तीन लिख लिया, फिर चार है तो चार लिख लिया, फिर पाँच है तो पाँच लिख लिया। लेकिन जिसके लास्ट में यदि दो आ जाए, चार आ जाए, आठ आ जाए या जीरो आ जाए, वही आप लोग का सम संख्या कहलाएगा। तो इसके लास्ट में पाँच है तो ये सम संख्या नहीं है, ठीक है। तो इसके लास्ट में हम लोग क्या लाना होगा, दो नहीं तो चार नहीं तो आठ, तो इसमें क्या है, चार है तो चार को उधर कर देते हैं। अब यहाँ से उठा उठाकर मत इधर कीजिएगा, पास वाले संख्या को उठाकर इधर उधर कीजिएगा, नहीं तो क्या होगा, वो आप लोगों का बड़ी संख्या हो जाएगा। ये सबसे छोटी बना है सम संख्या, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, आप लोग देख सकते हैं ये वाला डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट भाग, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पचास तक की सभी संख्याओं का योग क्या होगा, यानी पचास तक की सभी संख्याओं का योग पूछ रहा है। एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः, ऐसे करते करते पचास तक, ठीक है। इसको जोड़ना है। योगफल का मतलब क्या होता है बच्चों, योगफल, योगफल का मतलब होता है जोड़ना। कहीं भी आपको योगफल दिखे तो योगफल का मतलब सीधा समझिएगा जोड़ना होता है, जोड़ होता है, ठीक है। तो पचास तक ऐसे जोड़ेंगे काफी टाइम लगेगा। एक छोटा सा क्वेश्चन पे समझते हैं। यदि हम लोग को ये तीन जोड़ना है, तीन ही को जोड़ना है, तो तीन को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीन दो पाँच एक छः आएगा, छः आएगा। यदि मैं क्या करूं, इस तीन को उठाऊं, तीन को तीन गुणे चार करके बट्टे दो करूं तो क्या हम लोग को छः मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा। बारह बट्टे दो इक्वल टू क्या मिल गया, छः मिल गया। तो देख सकते हैं जोड़ने का एक ये भी तरीका है, गुणा करने वाला। तो हम लोग को पचास तक बोला है तो पचास गुणे क्या करेंगे, इक्यावन बट्टे का दो कर लेंगे, दो से इसे कट करेंगे तो कितना बार में, पच्चीस बार में। अब इसी पच्चीस का इक्यावन में गुणा कर देंगे, इक्यावन गुणे पच्चीस कर देंगे, पाँच का नम पाँच हो जाएगा, पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, दो एक नम दो हो जाएगा, पाँच दूना दस हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, सात हो जाएगा, दो हो जाएगा, एक हो जाएगा। बारह सौ पचहत्तर आप लोग का राइट आंसर आया है, बारह सौ पचहत्तर इसमें दिया है, आ, ये वाला ऑप्शन देखना है ना भाई साहब, बारह सौ पचहत्तर बी नंबर राइट आंसर, ठीक है। तो आप लोगों को वीडियो में दिख रहा था ना, बिल्कुल दिख रहा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पाँच घंटे या दस सेकेंड, बारह सेकेंड, पंद्रह सेकेंड, बीस सेकेंड, तीस सेकेंड के अंतराल पर बजती हैं। यदि उन्हें एक साथ बजा कर छोड़ दिया जाए तो फिर वह पुनः एक साथ कब, कितने देर बाद बजेंगी। इस टाइप का पूछेगा ना, एक साथ कब बजेंगी, या टाइम वाला पूछेगा कि आ, आ, टाइम वाला कोई क्वेश्चन पूछ दिया, इस तरह दे दिया, लगातार दस पंद्रह मिनट में दे देगा या सेकेंड में दे देगा, कुछ मत कीजिएगा, एलसीएम निकाल लीजिएगा। एलसीएम दस बारह पंद्रह, ठीक है। क्यों एलसीएम निकाला जाता है ये भी मैं बताऊंगा, बीस एंड तीस, ठीक है, तीस। और एक सिंपल सा ट्रिक जानिए, दस इसका एलसीएम निकालना है ना, तो इसका एक छोटा सा एक ट्रिक जानिए। देखिए क्या करना है आप लोगों को, ये देखिए दस किसी के पहाड़ा में आता है, इसमें है।
तो दस दूना में बीस, दस तीन तीस, इसमें भी है, इसमें भी है, तो दस को नहीं लेंगे, ठीक है। अब देखिए पंद्रह इसमें आता है ना, पंद्रह इसमें आता है तो पंद्रह को भी नहीं लेंगे, जो जिसके पास में आ गया उसको नहीं लेंगे। यदि ये टोटल का यदि आप लोग एलसीएम निकालेंगे तो अभी ये आप लोग को मैं बोलूं कि बारह बीस और तीस का एलसीएम निकाल दीजिए, तो बारह तीस बीस का, बारह बीस तीस का एलसीएम जो निकालेंगे ना और इतना का निकालेंगे बराबर ही आएगा। चलिए निकालते हैं, ये हो जाएगा छः दस, ये हो जाएगा पंद्रह, ये हो जाएगा दो तीन पाँच पंद्रह, ठीक है। आप लोगों को ये नहीं समझ में आ रहा है तो डायरेक्ट इसका निकाल लेंगे, पांचों का निकाल लेंगे, ठीक है। पांचों का निकालेंगे तो ये तीन का निकालेंगे तो इतना ही, इसका और इसका मान बराबर ही आएगा। देखिए कैसे, अभी देखते जाइए, ऐसा थोड़े है कि मैं कोई ऐसे मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखिए एक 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 पाँच एक पंद्रह पंद्रह तीस तीस दुना में साठ, साठ आप लोग का ये सेकेंड में आया है, सेकेंड में आया है। तो आप लोगों को पता है कि एक मिनट बराबर होता है साठ सेकेंड होता है, इतना बात आप लोगों को कन्फर्म होना चाहिए। तो साठ सेकेंड बराबर एक मिनट, एक मिनट, ठीक है, साठ सेकेंड बराबर एक मिनट, एक मिनट, ठीक है, और एक मिनट बराबर साठ सेकेंड, दोनों में से कोई भी बातें बोल सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग का राइट आंसर एक मिनट हो जाएगा। फिर वो एक साथ क्या कब बजेंगी, साठ सेकेंड पे बजेगी, यानी कि एक मिनट पे बजेंगी, ठीक है। तो राइट आंसर एक, एक मिनट, यानी कि ए नंबर, ठीक है। अब इसका भी एलसीएम निकालेंगे साठ ही आएगा, ठीक है, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, और ऐसे कर लेंगे। निम्न से एक आरोही क्रम का व्यंजक है, निम्न से आरोही क्रम का व्यंजक है, काफी सिंपल है, इसको करेंगे कैसे ध्यान से समझिएगा। एक होता है आरोही क्रम, आरोही क्रम, एक होता है अवरोही क्रम, अवरोही क्रम, जो भी समझिए, ठीक है, अवरोही क्रम या आरोही क्रम, ठीक है। अब देखिए इसमें देखिए एक ट्रिक मैं बता दे रहा हूँ, हमेशा के लिए याद रहेगा। इसको काउंट कीजिए, एक है, फिर दो है, फिर तीन है, यानी कि एक कम है, एक है, दो है, तीन है, या चार है, ये चार है, ये तीन है, तो कौन बड़ा है, ये बड़ा है, तो बड़ा बड़ा ये है, छोटा ये है, तो छोटा से बड़ा के तरफ, बड़ा के तरफ, ये याद करने का तरीका है, बड़ा से छोटा के तरफ, के तरफ, ठीक है। यानी कि देखिए सबसे पहले छोटा, उससे उससे देखिए सबसे पहले छोटा, फिर उससे बड़ा, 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 ऐसे जाएंगे। और सबसे बड़ा का, फिर उससे छोटा का, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, यानी कि ऐसे करते जाएंगे। तो इसमें सबसे पहले आरोही बोला है, तो आरोही में सबसे पहले छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, तो सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, इसमें से कौन सा दिख रहा है, तो भाग दे देकर ट्राई करेंगे। दो में पाँच से भाग देंगे तो ये कितना बार में जाएगा, इधर साइड में कर लेंगे, तो यहाँ पर दशमलव लगा के एक जीरो बढ़ाएंगे, पाँच चौको बीस होता है, तो ये कट गया, यानी कि एगो का मान आ गया पॉइंट जीरो, यहाँ पर चार आ गया, तो यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद दो बटे तीन को करके देखेंगे, कामा लगाते जाएंगे, मान यहाँ पर रखते जाएंगे, फिर आपको तुलना कर लेंगे कौन बड़ा है कौन क्रम से है, छोटा है फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, ऐसे करके कौन सा है वो आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बनाएंगे, वीडियो लंबी हो जाएगी, ठीक है, इसलिए मैं डायरेक्ट डायरेक्ट बता रहा हूँ, आप लोग कमेंट कर देंगे। जो बड़ा है वो क्वेश्चन को मैं बता देता हूँ। यदि सीता एक पुस्तक का एक बटे पाँच पाँच भाग सुबह तथा दो बटे पाँच भाग शाम को पढ़ती है तो अभी कितना भाग पढ़ना बचा है। देखिए क्या है, कोई गीता है, सीता है, तो सीता क्या कर रही है, कोई बुक है, ये कोई बुक है, ठीक है, ये क्या है, कोई बुक है, बुक में कुछ लिखा हुआ है, तो इसका एक बटे पाँच भाग, यानी कि एक बटे पाँच भाग का मतलब समझ रहे हैं, इस बुक में मान लीजिए पांच चैप्टर है, पांच चैप्टर है, तो पांच चैप्टर में से एक चैप्टर पढ़ रही है, ठीक है, एक दिन यानी कि सुबह पढ़ रही है, फिर प्लस में क्या पढ़ रही है दो बटे पाँच, इसको जोड़ लेंगे टोटल ये कितना पढ़ रही है तो ये तीन बटे पाँच आएगा, यानी कि एलसीएम पाँच हो जाएगा, अब वन प्लस दो जोड़ेंगे तीन, यानी तीन बटे पाँच आ गया, ठीक है। आप लोग ट्राई कर लेंगे, ये तो जोड़ जानते ही होंगे, ठीक है। तो ये पाँच बटे तीन, पाँच बटे तीन का मतलब पाँच हिस्सा में से तीन हिस्सा पढ़ रही है, तो कितना हिस्सा छोड़ रही है, दो हिस्सा, तो दो हिस्सा कितने में से छोड़ रही है, पाँच में से दो छोड़ रही है, तो दो बटे पाँच आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये रहा दो बटे पाँच, ठीक है। तो ऐसे कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे, काफी ईजी होता है, कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये हम लोग काफी इजी तरीके से पढ़ते हैं, मेरा वीडियो कोई भी जाकर देखेंगे काफी इजी तरीके से मैं पढ़ा रखा हूँ, ठीक है। ये देखिए ये क्वेश्चन क्या कर रहा है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। ये क्वेश्चन कह रहा है कि क्या कीजिए, सबसे पहले इस क्वेश्चन को मैं लिखता हूँ, ठीक है, 2.68 प्लस 17.32, ठीक है, आ गुणे में है जीरो, प्लस में है पंद्रह, dot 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 का मतलब यहाँ पर क्या है, खाली स्थान है, खाली स्थान समझ रहे हैं। और फिर देखिए मिस्टेक हो गया, आ, ये ऐसे कर रहे हैं, ठीक है, वैसे दिखेगा नहीं, ऐसे कर लेंगे तो दिखेगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन को लिखना स्टार्ट करेंगे तो अब दिखेगा आप लोगों को, ठीक है। ये क्वेश्चन कर रहा है 2.68 प्लस 17.32 गुणे जीरो प्लस पंद्रह, ठीक है, dot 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 का मतलब समझ रहे हैं ना, यहाँ पर खाली स्थान, खाली स्थान। उसके बाद कह रहा है भाई साहब सत्ताईस पॉइंट लिख देता हूँ मैं डायरेक्ट, आप लोग देख लेंगे। देखिए यहाँ पर चिन्ह दिया है ऐसे, इसका मतलब यानी कि जिसके तरफ मुंह खुला है वो बड़ा होगा। ये देखिए पांच बड़ा है किससे, दो से बड़ा है, जिसके तरफ मुंह खुला रहेगा वो बड़ा होगा, ठीक है। और जो बराबर का चिन्ह है तो बराबर का चिन्ह मतलब दोनों पक्ष बराबर होंगे, ये भी पांच तो ये भी पांच। और इसका मतलब क्या है, ये बड़ा और ये छोटा, यानी कि ये छोटा है किससे, पांच से छोटा है, जिसके तरफ मुंह खुला रहेगा वही बड़ा होगा, ठीक है। तो ये तीनों टाइप आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। तो यही टाइप इसमें भरना है। तो इसमें देखिए इसको हल करेंगे फिर इसको हल करेंगे, यदि दोनों बराबर आते हैं तो बराबर का चिन्ह लगाएंगे, यानी कि ये वाला चिन्ह हो जाएगा सी। और यदि दोनों बराबर नहीं आते हैं, ये बड़ा आ गया तो बड़ा वाला की तरफ मुंह खुल जाएगा और छो, और छोटा की तरफ मुंह बंद रहेगा, यानी कि ए नंबर राइट आंसर, ठीक है। तो ऐसे में देखिए इसका जीरो के जीरो में किसी भी संख्या से गुणा करेंगे तो उसका मान जीरो कर देगा। फिर ये देखिए, ये देखिए ये क्या हो रहा है कि इन सबको जब जोड़ घटाना गुणा भाग करेंगे ना तो यही बड़ा आएगा, ठीक है। ये जोड़ेंगे फिर इससे गुणा करेंगे, फिर इसमें दो सौ घटाएंगे तो यही आप लोगों को क्या आएगा, बड़ा आएगा। तो बड़ा की तरफ ऐसे मुंह खुला है तो राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। बड़ा ये है, इससे बड़ा है, पंद्रह से बड़ा है ये, तो बी नंबर राइट आंसर, ठीक है। वैसे में आप लोग कमेंट करेंगे, इसका अलग हल, इसका अलग हल, फिर चेक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का रहा है कि 18 को 44 से गुणा करो, ठीक है, 18 को 44 से गुणा करो, ठीक है, 44 से गुणा करो, फिर और गुणनफल में, यानी कि ये जो गुणनफल आया है ना, ये जो गुणनफल आया है उसमें क्या करो भाई साहब, प्लस करो, कितना, दो सौ तिरालीस प्लस करो, ठीक है, प्लस कर दिया मैंने। अब कह रहा है तो जोड़ दो, दो सौ तिरालीस जोड़ दो, अब कुल संख्या में पंद्रह से भाग दो, जो प्राप्त होगा वही आंसर होगा। यानी कि यहाँ पर जो आया है टोटल, तो इसको क्या करो, अंदर रखो और इसमें क्या करो, पंद्रह से भाग दे दो, तो जो आएगा यहाँ पर भागफल वही आंसर हो जाएगा। तो क्या आप लोग नहीं कर पाएंगे? बिल्कुल कर लेंगे, काफी इजी है। इसको भी आप लोग करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इतना सिंपल क्वेश्चन अब बताने की जरूरत है नहीं है, ठीक है। इसको मैं बता सकता हूँ, ये वाला क्वेश्चन जो कि काफी सिंपल है, ये वाला क्वेश्चन बार बार रिपीट कर रहा है, बार बार रिपीट कर रहा है, क्यों दिखा दूं, मैं दिखा दूं, इसी बात पे मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। एक मिनट आप लोग देख लीजिए, नहीं तो बोलेंगे भैया आप झूठ बोलते हैं, ठीक है। बार बार रिपीट कर रहा है। मैं इस क्वेश्चन को मैं आप लोगों को प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। सबसे पहली बात कि हमारे पास पेपर है, पेपर में सबसे पहले हम क्वेश्चन उसको खोज लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन को सबसे पहले खोज लेते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये कब का पेपर है, ये 2022 का पेपर है, ठीक है। ये क्वेश्चन पेपर मैंने खोल दिया। अब देखिए ये क्वेश्चन है आपका 6.6, 6.06, 6.006 ऐसे करके योगफल क्या होगा, यहाँ पर योगफल पूछा है और यहाँ पर क्या पूछ दिया है, निकटतम मान पूछ दिया, यानी कि जोड़ घटाना गुणा भाग दशमलव वाला पूछ रहा है। फिर मैं एक क्वेश्चन पेपर खोलूं, फिर जो इस बार हुआ था मैं फिर से खोलूंगा 2023 का क्वेश्चन पेपर, मैं आपको दिखाऊंगा, हर हालत में दिखाऊंगा। एक एक क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये पूछता ही पूछता है, ठीक है। हर एक पेपर में पूछा हुआ है भाई साहब, इतना ये वायरल प्रश्न है ना कि हर एक क्वेश्चन पेपर में पूछा हुआ है, ठीक है। अभी देखिए इस पेपर में तो शायद, हाँ इस पेपर में आप लोगों को मैं दिखाऊं, मिल जाओ भाई साहब मिल जाओ। ये देखिए सबसे पहली बात की चार नवंबर 2023 को जो पेपर हुआ था अभी फेस वन वालों का, उस पेपर में मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर देखिए कहाँ पे दिखा, कहीं कहीं नहीं दिखा ना, दिखेगा दिखेगा एक मिनट। आ, ये तो दशमलव वाला कुछ अलग है, ये क्वेश्चन है, इसको दशमलव में चेंज करके इसको हल करना होता है, ठीक है। और शायद नहीं पूछा है, इससे पुराना वाला पिछले वाला पेपर में पूछा हुआ है। और ये देखिए यही मैं बता रहा था ना, घंटिया वाला, तीन घंटिया क्रम से इतना घंटिया दे, या एक क्वेश्चन और था पता नहीं, हाँ ये था, ये वाला क्वेश्चन पे मैं बात कर रहा हूँ, ये वाला। आ जाओ भाई साहब इधर इधर आ जाओ, हाँ ये वाला क्वेश्चन देखिए इस टाइप का देगा तो इसका क्या करेंगे, हमेशा एलसीएम निकालेंगे, ठीक है। लेकिन देखेंगे यहाँ पर सेकेंड है तो फिर उसको मिनट में कन्वर्ट करेंगे, अब मिनट में होगा तो घंटा में कन्वर्ट करेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए मिनट में है, मिनट में है ना, तो इसका एलसीएम लेंगे, फिर उसको घंटे में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। इसका 180 एलसीएम आएगा शायद, 180 का घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो तीन घंटा मिलेगा, और आठ में आठ में आठ में जोड़ देना है तो आठ तीन ग्यारह, तो राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा इसका। डायरेक्ट आप लोग पकड़ सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे आप लोग क्वेश्चन पेपर में दिखा दिया, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं, तो इस क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखेंगे, ठीक है। ये विश्वास के लिए मैंने दिखा दिया। अब देखिए इस क्वेश्चन को करेंगे कैसे, ध्यान से देखिए। 0.6 गुणे 0.6 गुणे 0.6, ठीक है। अब देखिए सबसे पहली बात कि यदि आपको नहीं ढंग है ना, तो आप लोग करेंगे क्या, यूट्यूब पे सर्च करेंगे दशमलव वाला जोड़ घटाना गुणा भाग, वो आप लोग को अच्छे तरीके से सिखा देंगे। तो ये दशमलव वाला गुणा है, तो सबसे पहले दूगो को उठा लीजिए और दूगो को साइड में गुणा कर लीजिए, फिर आप लोग जो आंसर आएगा उसमें इसका गुणा कर दीजिएगा। तो चलिए मैं इसको कर लेता हूँ पहले, ठीक है, आपके सामने ही करूंगा। छः का छः में पढ़ा करेंगे तो छत्तीस हो जाएगा, ठीक है, छत्तीस हो जाएगा। छत्तीस का छः हाथ में है तीन है, छः से जीरो में करेंगे यानी कि तीन ही मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए जीरो का करेंगे जीरो जीरो, अब देखिए छः और तीन, ये छः है और जीरो, और कितने अंक पर दशमलव है, ये देखिए एक, इसको काउंट करेंगे कहाँ से, इन दोनों को लेंगे, यहाँ पर भी दशमलव है यहाँ पर भी, तो इसको भी लेंगे और इसको भी लेंगे, एक अंक ये एक अंक दो अंक पर दशमलव है, तो इधर से काउंट करेंगे एक अंक दो अंक, यानी कि यहाँ पर दशमलव लगेगा, यानी कि आंसर आ गया जीरो पॉइंट थ्री सिक्स सिक्स, ठीक है। अब इसी में गुणा करेंगे इससे, ठीक है, इससे गुणा करेंगे तो इससे गुणा कर देते हैं जीरो पॉइंट सिक्स। अब छः का पारा पढ़ेंगे छः बार में तो छत्तीस तीन छत्तीस अठारह तीन अठारह तीन इक्कीस, इक्कीस का इक्कीस ही लिख देंगे, क्यों, क्योंकि जीरो से गुणा करेंगे जीरो ही मिल जाएगा, ठीक है। अब इसको जीरो में गुणा करेंगे जीरो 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 छः एक दो जीरो। अब देखिए दो अंक पे यहाँ पर है दशमलव, ठीक है, नीचे एक अंक पे है, नीचे एक अंक पे है, तो इसको जोड़ लेंगे दो एक तीन, तीन अंक पर दशमलव लगाना है, यानी कि यहाँ पर दशमलव लगाना है, जीरो पॉइंट टू एक छः आ गया आंसर, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ये वाला आप लोगों का बी नंबर, देख सकते हैं मैच कर, कर गया कि नहीं कर गया, ये वाला और ये वाला बी नंबर मैच कर गया, ठीक है। राइट आंसर आप लोग का ये हो गया, ठीक है, ये वाला और ये वाला, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं। अब क्वेश्चन कह रहा है कि बारह तथा सोलह के सर्वनिष्ठ गुणनखंड बता दीजिए। सर्वनिष्ठ गुणनखंड ये बार बार पूछ रहा है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन में आप लोगों को जो बता रहा हूँ वो तैयार करके जाना है, हर हालत में तैयार करके जाना है, ठीक है। अब देखिए इसको करेंगे क्या कि बारह और सोलह का उभयनिष्ठ गुणनखंड, सर्वनिष्ठ गुणनखंड, सर्वनिष्ठ आप लोगों के लिए नया शब्द है, नया शब्द, इसको उभयनिष्ठ बोल सकते हैं, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ का मतलब क्या होता है, कॉमन हो, जो दोनों में कॉमन हो। एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बताऊं, सबसे पहले गुणनखंड का मतलब समझ लीजिए। जैसे छह है ना, तो छह एक किस किस संख्या से कटेगा वही इसके गुणनखंड हो जाएंगे। जैसे एक से भाग लगाएंगे छह में तो चला जाएगा, दो से भाग लगाएंगे छह में तो चला जाएगा, तीन से भी भाग लगाएंगे छः में तो चला जाएगा, चार से लगाएंगे तो नहीं जाएगा, तो चार नहीं होगा, छः से लगाएंगे तो चला जाएगा, पाँच से भी लगाएंगे तो नहीं जाएगा। तो इतना ही इसके उभयनिष्ठ गुणनखंड हुए। अब इससे ऊपर नहीं जाते हैं, जो अंक रहता है उससे ऊपर नहीं जाते हैं, ठीक है। अब देखिए बारह है, फिर सोलह है, तो अब देखिए इसका दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड निकालेंगे, गुणनखंड पहले निकालेंगे तो एक से कटेगा, दो से कटेगा, फिर तीन से कटेगा, फिर चार से कटेगा, यानी कि भाग लग जाएगा, कटने का मतलब छः, उसके बाद बारह से कटेगा, एक से कटेगा, दो से कटेगा, चार से कटेगा, फिर छः से नहीं, पाँच से नहीं, छः से नहीं, सात से नहीं, आठ से कटेगा, फिर आप लोगों का डायरेक्ट सोलह से कटेगा, ठीक है। अब देखिए करेंगे क्या, इसमें उभयनिष्ठ का मतलब जो दोनों में है, जैसे एक है जो दोनों में है, दो है जो दोनों में है, और कोई है क्या, चार है जो दोनों में है, ठीक है। उसके बाद कोई है, कोई नहीं है, तो तीन ऐसी संख्याएं हैं जो दोनों में है, एक है, एक दो है, एक चार है, तो यही आप लोग का आंसर हो जाएगा। कहाँ कहीं दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, ए नंबर राइट आंसर, ठीक है। अब पहुंचते हैं हम लोग किस में, भाग भाग कर रहे हैं, सॉरी मैथ के सेकेंड क्वेश्चन यानी कि इक्यावन नंबर क्वेश्चन पे, ठीक है। अभी हम लोग बहुत पीछे हैं, वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखते रहिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है दो संख्याओं का गुणनफल नब्बे है, इन संख्याओं का महत्तम समापवर्तक तीन है, तो उनका लघुत्तम समापवर्तक बता दीजिए। देखिए काफी सिंपल है, इसको करेंगे कैसे ध्यान से समझिएगा, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पर पेज ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसको करने के लिए मैं सिंपल सा ट्रिक बना बता रहा हूँ, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन के लिए एक फार्मूला होता है, ठीक है, वो होता है पहली, ठीक है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर एलसीएम ले लीजिए या एचसीएफ पहले ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये आप लोग का एक छोटा सा सूत्र है। अब देखिए इसमें क्या पूछा है, लघुत्तम समापवर्तक का मतलब होता है एच सी एफ, ठीक है। महत्तम समापवर्तक का, सॉरी, लघुत्तम समापवर्तक का मतलब होता है एलसीएम, ठीक है। महत्तम समापवर्तक का मतलब होता है एच सी एफ। तो इस क्वेश्चन में लघुत्तम समापवर्तक पूछा है यानी कि एलसीएम पूछा है, तो एलसीएम को यहीं पर आने दीजिए, एलसीएम को यहीं पर आने दीजिए, एचसीएफ को इसके बट्टे में ला देंगे, ठीक है। तो इसके बट्टे में ला देंगे बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, ठीक है। अब बट्टे में क्या आ जाएगा, आप लोगों का ये एच सी एफ आ जाएगा, एच सी एफ। तो ये आप लोगों का एक सूत्र तैयार हुआ, ठीक है। ये आप लोगों का एक सूत्र तैयार हुआ। जो पूछेगा उसको पक्षांतर कर देंगे, जो पहली संख्या पूछेगा तो दूसरी, पहली संख्या पूछेगा तो पहली संख्या को यहीं रहने देंगे, दूसरी संख्या को इधर भाग में लेते आएंगे, ठीक है। अभी मैं इसका एक और ट्रिक बताऊंगा, ठीक है। तो पहली संख्या और दूसरी संख्या का गुणनफल डायरेक्ट दे दिया है नब्बे, तो यहाँ पर गुणा करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट नब्बे भर दीजिए। अब बटे एच सी एफ आप लोग का कितना दे दिया है, तीन दे दिया है। अब बराबर में एलसीएम आप लोग का यानी कि इसका मान ही ये निकलेगा, ठीक है। तो तीन से कट कीजिए तो तीन आ, तीन तरीका नौ होता है, यानी कि तीस आप लोग का राइट आंसर आ गया, ठीक है।
आप लोग का राइट आंसर क्या आ गया, तीस आ गया, ठीक है। तो इसमें कौन सा बी नंबर राइट आंसर, ठीक है। अब एक और सिंपल सा ट्रिक जानिए, ये जब भी इस टाइप का क्वेश्चन देगा नब्बे गुणनफल करके, तो नब्बे का नब्बे और जो उसके बाद वाला संख्या देगा उससे भाग दे देना है, राइट आंसर आप लोग का हो जाएगा। ये एक ट्रिक है। यदि गुणनफल देता है, जैसे पिछला क्वेश्चन पेपर में दिखाऊं, रुक जाइए एक मिनट, पता नहीं पिछले क्वेश्चन में इस टाइप का क्वेश्चन दिया है कि नहीं दिया था, क्योंकि ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मैं एक मिनट देख लेता हूँ, कोई देखने में दिक्कत थोड़े है, मैं जल्दी जल्दी में देख लेता हूँ। नहीं दिया है। तीन नवंबर, जो चार नवंबर को पेपर हुआ था उसमें नहीं दिया है, उससे पिछले पेपर में दिया था। देख लेता हूँ एक, एक बार और दूसरे पेपर में देख लेता हूँ। हमारे पास तो ऐसे में बहुत सारे पेपर हैं, तो हम हर एक पेपर में देख देख कर आपको बता सकता हूँ। देखिए ये रहा, मिल भी गया इस टाइप का क्वेश्चन। मैं बोला था कि ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए ये दिया है कि यदि बहत्तर तथा एक सौ अस्सी का महत्तम समापवर्तक छत्तीस है तो इसका लघुत्तम समापवर्तक बताइए। मैंने बताया ना अभी कि महत्तम समापवर्तक एचसीएफ को बोलते हैं, लघुत्तम समापवर्तक एलसीएम को बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए एलसीएम ज्ञात करने के लिए एचसीएफ को इधर कर दिया, तो ये सूत्र लगा है, ठीक है, ये सूत्र लगा है यहाँ पर। देखिए यहाँ पे तो मैं ट्रिक क्या बताया है कि आप लोग क्या कीजिएगा, शुरुआत का जो दिया है उसको गुणा के रूप में लिख लीजिएगा, ठीक है, गुणा के रूप में, जो लास्ट में दिया रहता है, ये वाला लास्ट में दिया है ना, ये वाला छत्तीस, तो शुरुआत का जो दिया है उसको गुणा के रूप में, जो लास्ट में दिया है उसे भाग के रूप में, तो छत्तीस दूना क्या होता है, बहत्तर होता है, और इसका जो गुणा करेंगे अठारह दूना छत्तीस होता है, तीन सौ साठ, तो राइट आंसर बी नंबर, ठीक है। इतना सिंपल आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये पेपर में से उठा रहा हूँ भाई साहब क्वेश्चन, ये लाइव प्रूफ देख सकते हैं, ये पेपर है, ठीक है, पेपर है भाई साहब, पेपर है, तो आप लोग ध्यान देंगे, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो आप लोग फोड़ कराएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये भी क्वेश्चन का प्रूफ दिखाना पड़ेगा कि ये इंपॉर्टेंट है, तो रुकिए मैं प्रूफ दिखा देता हूँ, ठीक है। सबसे हर एक काम प्रूफ पे करेंगे, ठीक है। ये देखिए ये पेपर है, ये पेपर है, ये लड़का पेपर देकर आया है, ये पेपर मैं ले लिया हूँ, ठीक है। अब मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये है क्वेश्चन दिख रहा है, ये ये बोडमास के नियम पे आधारित एक क्वेश्चन है। और क्वेश्चन दिखा दूं, ये क्वेश्चन है, ये बोडमास के नियम पे आधारित एक क्वेश्चन है। तो बोडमास का नियम आपका हर हालत में पूछेगा, हंड्रेड परसेंट मुझसे लिख कर ले सकते हैं, तो मैं लिख कर भी दे सकता हूं कि आपके बोडमास के नियम पर एक दो क्वेश्चन रहेंगे। दो क्वेश्चन तो फिक्स है, ये किसी का बाप नहीं रोक सकते हैं, ठीक है, किसी का बाप नहीं रोक सकते हैं, ठीक है, ये मैं दावा ठोक कर कह सकता हूँ, ठीक है। अब देखिए एक पेपर मैं और दिखा देता हूँ जो चार नवंबर दो हज़ार तेईस को हुआ था। चार नवंबर दो हज़ार तेईस को आप लोग जाकर देख सकते हैं, चार नवंबर दो हज़ार तेईस को यही पेपर आया था, यही पेपर आया था, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूँ, ठीक है। तो आइए इसमें मैथ के क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। मैथ के क्वेश्चन में यदि नहीं मिलेगा तो आप लोग कहिएगा, बोडमास के नियम पे यदि आप लोग को नहीं मिलेगा क्वेश्चन तो फिर आप लोग कहिएगा। देखिए ये देखिए आप लोग के बोडमास के नियम पे ही है ये, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वैसे ही आया है, ठीक है।
ये भी आया है, जोड़ घटाना ये भी आया है, ठीक है। तो आप लोग तैयार करके जाएंगे, जाएंगे तो जाएंगे हर हालत में इस टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। तो आप लोग कर लेंगे। और सारे क्वेश्चन पेपर पे दिखाने की जरूरत नहीं है, तो यूट्यूब पे सर्च करेंगे बोडमास के नियम, और बोडमास के नियम किसी भी चैनल से आप लोग पढ़ सकते हैं, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं, ज़्यादा बकवास करने की जरूरत है नहीं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को लिखता हूँ, थ्री गुणे जोड़ घटाना। देखिए मैं जो बता रहा हूँ नोट कर लीजिएगा, जोड़ घटाना गुणा भाग दशमलव वाला पूछेगा तो पूछेगा, पूछेगा तो पूछेगा, हंड्रेड परसेंट दावा के साथ कह सकता हूँ, ठीक है। पहले नंबर एक क्वेश्चन फिक्स है। दूसरा नंबर क्वेश्चन कौन सा फिक्स है भाई साहब, बोडमास का नियम, बोडमास, ठीक है। बोडमास का नियम आप लोगों से पूछेगा तो पूछेगा, हंड्रेड परसेंट पूछेगा। पहला क्वेश्चन मैंने बता दिया, दूसरा क्वेश्चन बता दिया, तीसरा क्वेश्चन भी बताऊं। तीसरा क्वेश्चन आप लोगों से पूछेगा, वो क्वेश्चन है किस पे, आयत, आयत, वर्ग, परिमाप, ये जो भी है, त्रिभुज, ये फिक्स है तो फिक्स है, हंड्रेड परसेंट फिक्स है, इसमें आप लोगों से पूछेगा तो पूछेगा। और चौथा क्वेश्चन फिक्स करूं, तीसरा क्वेश्चन मैंने फिक्स कर दिया, परिमाप पूछेगा, क्षेत्रफल पूछ सकता है, उसमें वर्ग भी हो सकता है, आयत भी हो सकता है, त्रिभुज भी हो सकता है, जो भी मानिए, ठीक है। इस टाइप का सारा क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे। और क्वेश्चन मैं फिक्स कर देता हूं, जो फिक्स कर देता हूं एक बार देख लेंगे, ठीक है। आ, एक क्वेश्चन और मैं फिक्स करता हूं, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला इक्यावन नंबर क्वेश्चन आप लोगों को दिख रहा है, इस टाइप का क्वेश्चन मैं फिक्स कर रहा हूँ, जो मैं पिछले पेपर में भी दिखाया था कि इस टाइप का जब भी क्वेश्चन आएगा तो इस, इस तरीके से सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। तो ये भी question LCM and HCF, HCF, ठीक है, ये क्वेश्चन फिक्स कर दिया। तो कितने क्वेश्चन फिक्स कर दिया, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, चार क्वेश्चन मैंने फिक्स कर दिया, ठीक है। चार क्वेश्चन मैंने फिक्स कर दिया। अब क्वेश्चन मैं फिक्स कर रहा हूं, कौन सा क्वेश्चन और फिक्स कर दूं, एक क्वेश्चन पूछेगा कोण पे आधारित, कोण, न्यून कोण, अधिक कोण, सम कोण, ये सारे कोण आपको पता होना चाहिए। मैं प्रूफ दिखाता हूं, ये इस बार फिक्स है, फिक्स है, लिख कर ले सकते हैं मुझसे। मैं जो बता रहा हूं भाई साहब वो आप लोगों को तैयार करके जाना है। ये देखिए क्वेश्चन का रहा है, ये चार नवंबर दो हजार तेईस का पेपर है कि एक प्रतिवर्ती कोण का माप होता है, प्रतिवर्तित कोण को बृहत कोण बोलते हैं। बृहत कोण क्या होता है, 180 डिग्री से अधिक परंतु 360 डिग्री से कम होता है। राइट आंसर सी नंबर। इस टाइप का आप लोग को याद होना चाहिए। अब देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है कि आकृति में दर्शाए गए कोण का प्रकार बता दीजिए, प्रकार ये कौन सा कोण है यही बता दीजिए। तो ये कोण आप लोगों को पता होना चाहिए। न्यून कोण कितना डिग्री से कम होता है, 90 डिग्री से कम, और 0 डिग्री से क्या होता है, बड़ा होता है। और सम कोण क्या होता है, सम कोण उसे बोलते हैं जो 90 डिग्री का कोण होता है उसे हम लोग सम कोण बोलते हैं। प्रतिवर्तित कोण किसे बोलते हैं, प्रतिवर्तित कोण यानी कि आप लोगों को मैंने बताया बृहत कोण। बृहत कोण वो होता है जो 180 डिग्री से बड़ा और 360 डिग्री से कम होता है।
अधिक कोण किसे कहते हैं? अधिक कोण हम लोग उसे बोलते हैं जो 90 डिग्री से बड़ा और 180 डिग्री से छोटा होता है, ठीक है। तो ये आप लोग का 90 डिग्री से बड़ा है और 180 डिग्री से छोटा है। ये देखिए, ये जब लंबवत रहेगा ना, dot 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 dot, ये लंबवत, ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री से इधर खींचा गया है तो ये 90 डिग्री से अधिक है, यानी कि 90 डिग्री से अधिक और 180 डिग्री से छोटा होता है वो अधिक कोण कहलाता है। तो राइट आंसर ये आप लोग का डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, दो क्वेश्चन इसमें से फिक्स है, अधिक कोण वाले में से क्वेश्चन आप लोग का फिक्स है, तो ये तैयार कर लेंगे कैसे, ये मैं जो फिक्स किया हूँ ध्यान देंगे, इतना क्वेश्चन मैं फिक्स किया हूँ, ठीक है। तो ये कैसे मिलेगा, क्या इसका कोई सरल तरीका है कि कोई आपको पढ़ा दे इतना कम समय में? कोई नहीं है, लेकिन मैं हूँ ना, मैं हूँ तो आप लोगों को सब कुछ संभव है। मेरा फोर्टी नाइन रुपीज आप लोगों को ओनली पेमेंट करना है। पेमेंट कैसे करना है, मेरा एक नंबर है छियानवे सत्तर बासठ उनसठ पंद्रह पर आप लोगों को व्हाट्सअप करना है, ठीक है। व्हाट्सअप करना है, उस पर आप लोगों को क्यूआर कोड भेजा जाएगा। बस आपको बोलना है कि भैया मुझे क्या कीजिए, नोट्स दे दीजिए, ठीक है, कोर्स अपना दे दीजिए, उनचास रुपये का जो कोर्स है वो दे दीजिए। तो मैं क्या करूंगा, उस पे आप लोगों के पास क्यूआर कोड भेजू भेजूंगा और आपको उसमें लिखा होगा कि भैया आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट भेज दीजिए, ठीक है। तो आप लोग पेमेंट करके जैसे ही स्क्रीनशॉट भेजेंगे उसके बाद भाई साहब आपके पास सारा कुछ ही जाएगा। ये जो भी मैं बता रहा हूँ ये समझ लीजिए, इतना अनुभव है हमारे पास ना कि ये फिक्स है तो फिक्स है। आप लोग एग्जाम में जाएंगे और नहीं पछताएंगे तो फिर मेरा नाम लीजिएगा कि हाँ गोविंद भैया क्या बोले थे, गोविंद भैया बिल्कुल सही बोले थे कि ये क्वेश्चन लड़ गया और लड़ेगा भी, ये हंड्रेड परसेंट मैं दावा के साथ कह सकता हूँ, ठीक है। इतना पढ़ाते पढ़ाते अभ्यास हो सकते हो गया है ना कि कौन कौन क्वेश्चन आपके एग्जाम में लड़ेंगे, मैं डायरेक्ट लिख कर भी देख सकता हूँ, दे सकता हूँ, ठीक है। तो एक बार अपना आ, मेरा कोर्स ज्वाइन कीजिए, मात्र फोर्टी नाइन रुपीज, पूरा यूट्यूब पे सबसे सस्ता मेरा कोर्स है। दो हज़ार तीन हज़ार का आप लोग कोर्स ज्वाइन कर लिए हैं, बट ये फोर्टी नाइन रुपीज़ का कोई बड़ी बात नहीं है। फोर्टी नाइन रुपीज़ मार्केट में उड़ा डालेंगे या कहीं गिर जाएगा या बिला जाएगा, गुम हो जाएगा, जो भी मानिए। उनचास रुपये मतलब फेंक दीजिए, उनचास रुपये क्या ही है। अब बोलेंगे भैया आप पैसा का इज्जत नहीं कर रहे हैं, वैल्यू नहीं है क्या पैसे का? है, लेकिन शिक्षा के क्षेत्र में नहीं है। उनचास रुपया शिक्षा के क्षेत्र में यदि आप गंवा रहे हैं तो कोई महत्व नहीं है उनचास रुपया। मैं कितना पैसा देकर पढ़ा हूँ फिर ये पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, समझ सकते हैं, पढ़ाना कोई ईजी नहीं होता है, ठीक है। तो मतलब बहुत सारे पैसा मैंने अपने स्टडी पे लगाया है, फिर आपको आकर यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। और मुझे ऐसा नहीं है कि पैसे, ये देखिए उनचास रुपये रखने का मतलब एक तरफ से फ्री ही समझिएगा, ठीक है। उनचास रुपये का मतलब कुछ नहीं है। मैं भी चाहता तो तीन हज़ार चार हज़ार कोर्स का रेट रख सकता था, बट क्या होगा उससे, होगा ये कि गरीब बच्चे नहीं पढ़ पाएंगे, कितनी दुख की बात है। तो आप लोग ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। अब डायरेक्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कहाँ तक कर लिए थे हम लोग? यहाँ तक कर लिए थे, कर लिए थे यहाँ तक कि अभी लिख रहे थे, अभी लिख रहे थे, ठीक है। इसको कर दूँ ना, बिल्कुल कर दूंगा, नहीं तो आप लोग बोलेंगे भैया आप क्वेश्चन छोड़ देते हैं, ठीक है। तो वीडियो कंप्लीट आप लोग देखते रहिएगा। थ्री गुणे तिरालीस माइनस बहत्तर प्लस, आप लोगों को फ्री में पढ़ाता हूँ, कोर्स ज्वाइन करेंगे वही मुझे प्रॉफिट होगा। क्या होगा? प्रॉफिट होगा। वैसे में यूट्यूब से अर्निंग होता है, यूट्यूब से अर्निंग होता है, बट उतना नहीं होता है जितना चाहिए, ठीक है, बहुत ही कम होता है। अभी एक पेपर सॉल्व करा रहा हूँ, इसके पीछे बहुत सारा मेहनत है। मेरा दस जीबी लगेंगे अपलोड करने के लिए, एमबी लगेंगे दस जीबी एमबी, ठीक है। उसके बाद इस वीडियो को रिकॉर्डिंग करने के लिए एक घंटा का समय मेरा बर्बाद हुआ, फिर पढ़ाई किया उसके लिए मेरा बर्बाद हुआ, फिर इसको प्रिंट आउट कराए हैं उसके लिए मेरा पचास रुपये खर्च हुए एक पेपर पे, ठीक है। प्रिंट आउट निकलवाने के लिए, पीडीएफ निकलवाने के लिए मेरे यहाँ बहुत महंगा निकलता है, पचास रुपया, ठीक है। अभी मैं संपर्क है तो कम ही में हो गया है, तो बहुत सारे पैसे खर्च लगते हैं, तो आप लोग ज्वाइन कीजिएगा। उनचास रुपये आपसे लेंगे तो आपके पास जो पीडीएफ भेजेंगे उसमें भी मेरा एमबी लगेगा, खर्च लगेगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं, ज़्यादा बातें करने की ज़रूरत है नहीं। सबसे पहली बात कि इस छोटे कोष्टक को हल करते हैं, बोर्ड का नियम यही बोलता है, ठीक है। उसके बाद महिला कोष्टक, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ठीक है। तो छोटा कोष्टक तो इसको ऐसे रहने देते हैं, नौ दूना अठारह होता है, फिर ये बंद, तिरालीस होता है माइनस अठारह सत्रह कितना होता है, आठ सात आप लोग का पंद्रह, दो जोड़ दीजिए इसमें बीस, पैंतीस। अब इसको घटाएंगे भाई साहब, तिरालीस में से पैंतीस तो आठ बचेगा। इससे इजी है, बोलते बोलते मेरा मुंह दिख गया। चौबीस राइट आंसर ए नंबर, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन पेपर में दिख रहा होगा। इस क्वेश्चन को आप लोग कर लेंगे। एक खेत की लंबाई और चौड़ाई में फाइव रेशियो दो का अनुपात है, यदि खेत की चौड़ाई चौदह मीटर है तो खेत का क्षेत्रफल बताइए। लंबाई और चौड़ाई, ये लंबाई और चौड़ाई दिया है तो लंबाई फाइव रेशियो टू, यानी कि आप लोगों का जो लंबाई हो गया पाँच हो गया, चौड़ाई हो गया दो हो गया, इसी दो का ये चौदह दिया है, चौदह मीटर चौड़ाई दिया है, तो इस दो से भाग देंगे तो सात निकलेगा। अब इस सात से गुणा करेंगे तो आप लोगों का क्या निकल जाएगा, लंबाई निकल जाएगा। तो पैंतीस, सात पचे पैंतीस, पैंतीस आप लोग का लंबाई हो गया, चौड़ाई पहले से चौदह दिया ही है, गुणा कर लीजिए। क्षेत्रफल बराबर होता ही है कि गुणा कीजिए लंबाई गुणे चौड़ाई का, तो क्षेत्रफल बराबर यही ना होता है, तो लंबाई गुणे चौड़ाई का गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, इधर कर लेते हैं भाई साहब, चार पचे बीस का जीरो, चार तीन बारह, बारह बारह दो चौदह, पाँच तीन जीरो नौ चार, आंसर है इजी कि नहीं है, बहुत इजी है, ठीक है, मतलब कुछ नहीं है भाई साहब। तीस कापिया का मूल्य छह रुपया है तो सत्रह रुपये में कितने टाफिया मिलेंगे, टाफिया पढ़ना चाहिए था, कापिया पढ़ रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए करेंगे कैसे, तीस टाफियों का मूल्य छह रुपये दिया है तो एक रुपये में कितने मिल रहे हैं? तो तीस में छः से भाग देंगे तो एक रुपये का निकल जाएगा। छः पचे तीस, पाँच मिल रहे हैं। तो सत्रह गुणे पाँच कर लेंगे। सात पचे पैंतीस का पाँच, सात एक नम सात सात पाँच पाँच एक नम पाँच, तीन आठ, पचासी रुपया। समझ में आया? देखिए, यदि तीस टाफिया का मूल्य छह रुपया है तो यदि आप मार्केट में छह रुपये लेकर जाते हैं तो छह रुपये में तीस टाफिया खरीद रहे हैं तो एक रुपये में कितना टाफिया खरीदेंगे? एक रुपये में यानी छह से भाग देंगे तीस में तो एक रुपये में पाँच टाफिया मिलेगा तो एक रुपये में पाँच टाफिया मिलेगा तो आपको सत्रह रुपया खरीदना है तो सत्रह से पाँच में गुणा कर देंगे, पचासी को टाफी आपको मिलेगा। ठीक है? चालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में चालीस परसेंट लड़के हैं और शेष लड़कियाँ हैं तो कक्षा में लड़कियों की संख्या बता दीजिए। देखिए, चालीस, ये कोई स्कूल है। जिसमें टोटल छात्र और छात्राओं की संख्या चालीस है, इसमें चालीस में लिख देता हूँ, ठीक है? अब चालीस परसेंट क्या बोला है? लड़कियाँ बोला है। लड़के हैं। तो लड़के हैं तो सबसे पहले चालीस का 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 मतलब गुणा चालीस परसेंट निकाल लीजिए। का यहाँ पर लिख दीजिए। चालीस गुणे चालीस बट्टे सौ, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, चार चौको सोलह। अब ये सोलह किसकी संख्या आया है? सोलह आप लोगों का लड़के की संख्या है, लड़कियों की संख्या पूछ रहा है तो चालीस में से सोलह घटाएँगे, आप लोगों का कितना मिलेगा? चौबीस मिलेगा। तो चौबीस कहीं दिया है? बिल्कुल दिया है। सी नंबर राइट आंसर ठीक है? बिल्कुल ईजी है है कि नहीं? बहुत आसान है। छप्पन नंबर क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे, संतावन नंबर भी क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे, अंठावन नंबर एक कट गया है। इसको मैं बता दूँ कि नहीं बताऊँ? वीडियो लंबी हो जाएगी, समझ रहे हैं ना? चलिए मैं बता देता हूँ इसको। एक वर्ग का परिमाप एक सौ चौसठ है। पहले एक वर्ग बना लेते हैं। सॉरी, हटाओ यार। एक वर्ग आप लोगों का जिसकी चारों भुजाएँ क्या होती हैं? बराबर होती हैं। तो एक सौ चौसठ दिया है तो परिमाप बराबर जानिए। वर्ग का पर, आ, हाँ वर्ग का परिमाप बराबर होता है आप लोगों का चार गुणे भुजा। ठीक है? या यदि मान लीजिए ए है ए है ए है ए है तो चार गुणे ए यही ना करते हैं। यदि हम लोग को ए पता करना हो तो यहाँ पर जो परिमाप दिया है उसमें क्या करेंगे? इसी चार से भाग करेंगे इधर चार आ जाएगा बट्टे में हो जाएगा तो ए का मान पता चल जाएगा। यानी भुजा का मान पता चल जाएगा तो एक सौ चौसठ में हम लोग भाग देंगे किससे? चार से। तो चार चौको सोलह, चार एक नम चार इकतालीस मिला है। अब इकतालीस गुणे इकतालीस कर देंगे, ये आप लोग का क्षेत्रफल पता चल जाएगा। तो आंसर आप लोग कमेंट करेंगे, ये सोलह सौ इक्यासी ही होगा शायद, ठीक है। इसको भी कर लेंगे भाई साहब। चलिए हम लोग आते हैं अब हिंदी वाले क्वेश्चन पे। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है और शाम भी हो गया है। हिंदी वाले क्वेश्चन में आएँगे तो ये आप लोग को अनुच्छेद दिया रहेगा, भाषा परीक्षा यहाँ पर लिखा रहेगा और यहाँ पर अनुच्छेद दिया रहेगा, इसको पढ़ेंगे और इसमें से उत्तर देना है, ठीक है, इसमें से उत्तर देना है। तो इसको आप लोग कर लेंगे भाई साहब, मैं नहीं कराऊंगा, मैं हर एक वीडियो में नहीं कराता हूँ क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है। और मैं देखिए अगर किसी के चैनल पे जाएंगे तो उसमें दो तीन टीचर आकर पढ़ाएंगे, लेकिन मैं लगातार शुरू से लेकर अंत तक वीडियो बनाता हूँ तो बोलते बोलते मेरा मुँह ही दुख जाता है, तो क्या ही बताऊँ। और यदि आप लोग चाहते हैं कि हिंदी का सोल्यूशन चाहिए तो कम से कम इस वीडियो को शेयर कीजिए और एक हज़ार कमेंट बहुत जल्द आना चाहिए, ठीक है।
जितना जल्द आएगा उतना जल्द वीडियो बना दूंगा, क्योंकि मेरा भी इस समय एग्जाम आया है तो मैं अपना एग्जाम छोड़कर आपका बनाऊंगा वीडियो, लेकिन एक हज़ार कमेंट आना चाहिए हमारे वीडियो पे, ठीक है। तो इसको आप लोग स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ये भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है, ये भी स्क्रीनशॉट कर लीजिए। यदि आप चाहते हैं इसका सोल्यूशन तो आप हमारे पास क्या करेंगे, कमेंट करेंगे। एक हजार कमेंट आ जाता है, क्या कमेंट करना है मैं लिख देता हूँ, ठीक है, मैं लिख देता हूँ, मैं लिख देता हूँ हिंदी फुल सॉल्यूशन, ठीक है, यही आप लोगों को कमेंट करना है, हिंदी फुल सॉल्यूशन भैया, हिंदी फुल सॉल्यूशन भैया, ठीक है। फटाफट कमेंट कीजिए, इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, और इसका आंसर आप लोग क्या करेंगे, लिख कर पढ़ कर धर लेंगे, और क्या करेंगे भाई साहब। और चाहते हैं कि तहलका मचाएं एग्जाम में जाकर, तो मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब करना ही होगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी इंपॉर्टेंट वीडियो को यदि आप मिस कर डालेंगे तो भाई आप ही सोचिएगा क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए मजेदार टॉपिक के साथ। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much बच्चों।